जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर और 31 अक्टूबर के वृषभ राशिफल के बारे में। इन तीन दिनों में वृषभ राशि वाले जातकों के लिए कैसा समय रहेगा, उनका करियर कैसा होगा, व्यवसाय कैसा होगा, पारिवारिक जीवन, स्वास्थ्य, प्रेम संबंध, विवाह संबंध, शिक्षा सभी के बारे में जानेंगे इन तीन दिनों के बारे में विस्तार से। महीने के आखिरी तीन दिन हैं, आपके लिए क्या सौगात लेकर आए हैं जानेंगे। साथ ही 28 अक्टूबर शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो चुका है और शुक्र आपके लिए क्या खास देने वाले हैं, इसमें किसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं इन तीन दिनों में कौन सी शुभ तिथि होगी, नक्षत्र होगा, कौन सा योग होगा और चंद्रमा की स्थिति कैसे रहने वाली है। तो बात करेंगे सबसे पहले उनतीस अक्टूबर के बारे में। उनतीस अक्टूबर शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि है जो सुबह तक रहेगी, उसके बाद तृतीय तिथि शुरू हो जाएगी। इस दिन विशाखा नक्षत्र रहेगा और आयुष्मान नाम का एक योग बन रहा है। ये मंगलवार का दिन है और इस दिन चंद्रमा अपनी राशि परिवर्तित करेंगे। अभी चंद्रमा तुला राशि में चल रहे हैं। शाम को साढ़े पाँच बजे तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रवेश करने वाले हैं। जानते हैं 30 अक्टूबर के बारे में, तो 30 अक्टूबर शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि सुबह तक रहेगी, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। अनुराधा नक्षत्र इस दिन रहेगा और सौभाग्य नाम का एक योग भी बन रहा है। बुधवार का दिन है और चंद्रमा जो है वो वृश्चिक राशि में ही रहेंगे। 31 अक्टूबर की बात करें तो 31 अक्टूबर शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, ज्येष्ठ नक्षत्र है और अतिगण नाम का योग बन रहा है। गुरुवार का दिन है और रात्रि में साढ़े नौ बजे चंद्रमा अपनी राशि परिवर्तित करेंगे, वृश्चिक से निकलकर धनु राशि में प्रवेश करेंगे। तो इन्हीं ग्रहों स्तरों ग्रह नक्षत्रों के आधार पर अब हम जानते हैं कि वृषभ राशि के लोगों के लिए ये तीन दिन कितने मायने रखते हैं। दोस्तों, दीपावली का पर्व चल रहा था और दीपावली का पर्व जो होता है वो पाँच दिनों का पर्व होता है। उनतीस अक्टूबर लास्ट दिन है, ये भाई दूज के नाम से जाना जाता है। तो इस दिन कौन सा शुभ मुहूर्त होगा इस पूजा के लिए वो हम वीडियो के अंत में आपको बताएंगे। पहले जान लेते हैं ये तीन दिन आपके लिए हर कार्य के लिए कैसे रहने वाले हैं। तो ये तीन दिन आपके लिए विशेष रूप से लाभदायक रहेंगे। आपको इस समय यात्रा यात्राओं का योग बन रहा है और आपकी जो व्यापारिक यात्राएं होंगी उनसे आपको लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। इस समय आपके मित्र बड़े सफलता देने वाले रहेंगे। मित्रों का सहयोग आपको मिलेगा और उनके सहयोग से आपको सफलता भी मिलेगी। आपकी नौकरी में पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होने के संकेत यहाँ बने हुए हैं। इस समय सरकार से जुड़े जो मामले हैं उनमें प्रगति होती हुई आपको दिखाई देगी। आर्थिक मजबूती के प्रबल आसार आपके लिए बने हुए हैं।
आर्थिक स्थिति आपकी सुधरेगी। आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य आपका साथ देगा। रोजगार के अवसर आपको उपलब्ध होंगे। संतान की प्राप्ति में मधुरता आएगी, संतान की प्राप्ति का योग भी बना हुआ है। वैवाहिक जीवन आपका बेहद अच्छा रहेगा, खुशनुमा वैवाहिक जीवन आपका इस समय हम कह सकते हैं। ये जो तीन दिन है, ये आपके आर्थिक मामले को रफ्तार पकड़ाने वाले हैं। कई ऐसे मौके मिलेंगे जो आपके लिए कारगर साबित हो सकते हैं, आर्थिक मामलों में जिनको मजबूती मिल सकती है। आपके जो पिछले दिनों से काम अटके हुए थे वो अब आपके पूरे होने वाले हैं। इन तीन दिनों में आप अपने सभी कार्यों को पूरा कर पाएंगे और इन कार्यों का फल आपको आगे आने वाले दिनों में मिलेगा, जो कि आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसीलिए भविष्य की योजनाओं पर अमल करना आपको प्रारंभ करना चाहिए। यंग प्रोफेशनल्स की बात करें तो उन्हें जॉब के नए ऑफर आ सकते हैं। यदि आपने कहीं अप्लाई किया हुआ था तो वहाँ से आपको खुशखबरी सुनने को मिल सकती है, और लेकिन उन्हें सोच समझकर ही अपनी किसी भी फैसले को लेना होगा, उस कार्य को स्वीकारना होगा। परिवार वाले लोगों के साथ किसी यात्रा पर आपको जाना पड़ सकता है। आपके समय भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है और मन में बड़ा ही प्रसन्नता का भाव भी रहेगा। प्रेम संबंधों के लिए बहुत अच्छा समय है। मित्रों परिचितों के साथ मेल मिलाप बढ़ेगा, उनसे मिलकर आपको बेहद खुशी भी होने वाली है। ये समय आपके लिए हर तरह से बहुत ही लाभदायक होने वाला है। कई मायनों में देखें तो इन दिनों को रोमांच से भरपूर हम आपके लिए मान सकते हैं। ये किसी शुभ समाचार मिलने पर आपको खुशी दे सकता है। इन दिनों में आपको कहीं ना कहीं से बहुत ही शुभ समाचार सुनने को मिलेगा और आपके जीवन में हो रहे बदलावों से आप खुद को बेहद खुश पाएंगे। मानसिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी। आप इनका पूरा लाभ उठाने में लगे रहेंगे। इन्हीं खुशी के पलों का पूरा आनंद आप लेंगे। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है और किस इस मुलाकात से आपके जीवन में नया मोड़ आ सकता है, एक नए रिश्ते की शुरुआत हो सकती है। विवाह के योग इस समय आपके लिए बन रहे हैं। विवाह के लिए प्रस्ताव आ सकते हैं, विवाह की तिथि पक्की हो सकती है या कोई अन्य मांगलिक कार्य आपके परिवार में हो सकता है। तो आपको अपने दिल की बात ज़रूर अपने सामने वाले साथी को बतानी चाहिए ताकि वो भी आपके दिल की बातों को समझ सके, जान सके। ऐसा करने पर ही आपका कार्य जो है वो पूरा हो सकता है, आप कामयाब हो सकते हैं। इस समय यदि आपके परिवार में कुछ समस्याएं चल रही थीं तो वो समस्याएं भी समाप्त होती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन किसी भी समस्या का समाधान करने के लिए पहल आपको ही करनी होगी। आप ये बिल्कुल ना सोचें कि पहल आप क्यों करें, तो इस बात से आपको दूर रहना है। पहल आपको ही करनी चाहिए।
ये समय आपके जीवन में एक नया बदलाव लाने वाला होगा। इस सप्ताह आपका जीवन, इस तीन दिनों में आपका जीवन बदल सकता है। आपकी काफ़ी मेहनत से जो सफलता आपने अर्जित की है, उस पर और अधिक ध्यान देने की ज़रूरत होगी। आपकी मेहनत आपकी कीर्ति में चार चाँद लगा सकती है। ये तीन दिन आपके लिए हालाँकि वर्कलोड ज़्यादा देने वाले रहेंगे, काम की व्यस्तता अधिक रह सकती है, क्योंकि अभी पिछले समय से छुट्टियाँ थीं तो वर्कलोड ज़्यादा रहेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएँगे, लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे और आपके सहयोगी भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। आपके लिए अचानक से धन प्राप्ति का योग भी बना हुआ है। इन तीन दिनों में आपके पास धन आना ही आना है। ये आपके लिए तनख्वाह के रूप में भी हो सकता है, कोई फंसा हुआ पैसा भी मिल सकता है, कोई ऐसा पैसा जो आपने उधार दिया हुआ हो, लेन देन का पैसा, तो वो भी आपको मिल सकता है। लेकिन अचानक से धन प्राप्ति का योग आपके लिए बना हुआ है। आप बहुत जिंदा दिल खुद को महसूस करेंगे। ऐसी जिंदा दिल व्यक्ति जो जिंदगी में सब कुछ पा लेते हैं, इतनी संतुष्टि आपके अंदर इन तीन दिनों में होने वाली है। तो इस समय का पूरा लाभ आप उठाएँ। वहीं अगर हम वृषभ राशि के लिए शुक्र के गोचर की बात करें तो शुक्र का राशि परिवर्तन हुआ है 28 अक्टूबर को और शुक्र जो हैं आपकी राशि के सातवें भाव में गोचर कर रहे हैं और सातवें भाव में गोचर करना आपके लिए अच्छा रहेगा। वैसे भी शुक्रदेव आपकी राशि के स्वामी ग्रह हैं। इस दौरान शिक्षा क्षेत्र से जो जुड़े जातक हैं उनके लिए ये गोचर बहुत शानदार रहने वाला है। आपको उपलब्धि मिल सकती है, प्रमोशन मिल सकती है। विद्यार्थियों के लिए ये समय बहुत अच्छा वाला रहने वाला है। आप इस समय अपने प्रतिद्वंदियों पर हावी रह सकते हैं। दोस्तों के साथ अच्छा वक्त बिताने का ये समय रहेगा। दोस्तों के साथ अच्छा समय आप बिता पाएंगे। आपके पार्टनर को इस बदलाव से करियर में लाभ हो सकता है। कोर्ट कचहरी के मामलों से आपको इस समय ज़रूर दूर रहना होगा। यदि आपका कोर्ट कचहरी में कोई आ, केस चल रहा है, कोई मामला चल रहा है, तो वहाँ आपको ज़रूर दूर रहने की आवश्यकता होगी, वरना बात थोड़ी बिगड़ सकती है। तो ये गोचर आपके लिए कई मायनों में लाभदायक सिद्ध होने वाला है। वहीं दोस्तों 29 अक्टूबर दीपावली का आखिरी पर्व यानी भाई दूज का पर्व है और ये भाई दूज का पर्व जो होता है ये भाई बहनों का पर्व है। इस दिन बहनें अपने भाई को टीका करती हैं, मंगल कामना करती हैं, सुख समृद्धि की कामना करती हैं, लंबी उम्र की कामना करती हैं। तो इस दिन जो शुभ मुहूर्त होगा वो तीन शुभ मुहूर्त निकले हैं पूजा के। जो पहला मुहूर्त है वो सुबह छः बजकर सत्ताईस मिनट से सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट तक है। जो दूसरा शुभ मुहूर्त है सुबह नौ बजकर सोलह मिनट से दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट तक का है। जो तीसरा मुहूर्त है वो शाम को चार बजकर अठारह मिनट से रात आठ बजकर चौवन मिनट तक का ये शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप पूजा कर सकते हैं।
और राशि अनुसार आप ये कार्य ज़रूर करें कि वृषभ राशि की जो बहनें हैं वो अपने भाई को टीका लगाने के बाद नारंगी रंग की कोई मिठाई खिलाएं, जैसे इमरती खिला सकते हैं या फिर आप नारंगी रंग की कोई भी मिठाई हो आप जलेबी खिला सकते हैं, तो उस मिठाई को आप खिलाएं। और इस राशि के जो भाई हैं, वृषभ राशि के जो पुरुष हैं, वो अपनी बहन को कोई गर्म कपड़ा गिफ्ट करें। वैसे तो ये सभी लोग उपाय कर सकते हैं, लेकिन आज की ग्रह स्थिति के अनुसार वृषभ राशि वाले लोगों के लिए ये चीज़ें गिफ्ट करनी बहुत शुभ फलदायी रहेंगी। आपके जीवन में सुख समृद्धि हमेशा छाई रहेगी और आप पर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद रहेगा। तो दोस्तों, ये था महीने के आखिरी तीन दिनों का राशिफल। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे अगले दो दिन के राशिफल को लेकर। तब तक हमारी वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।